नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। इस वक्त की बहुत बड़ी खबर आ रही है कि इस वक्त हम Maharashtra विधानसभा के बाहर हैं और बहुत बड़ी खबर आ रही है कि जो महाराष्ट्र के Speaker पद के लिए जो चुनाव हो रहा था, अब उसका ऐलान, औपचारिक ऐलान हो चुका है कि जो जिस तरीके से यहाँ पर एक तरीके से शिंदे गुट था और दूसरी तरफ जो eknath shinde और दूसरी तरफ uddhav thackeray, दोनों तरफ से व्हिप जारी कर दिया गया था, लेकिन उसको दरकिनार करते हुए जो eknath shinde हैं वो BJP के साथ रहे। और उसके बाद अब अंदर से बड़ी खबर आ रही है कि जिस तरीके से BJP गठबंधन का जो उम्मीदवार था नार्वेकर जी, उनकी अब Speaker के पद के लिए ऐलान हो चुका है, उनकी जीत हो चुकी है। तो Maharashtra विधानसभा में ये बहुत बड़ी खबर है कि एक तरफ जो जिस तरीके से अभी अभी जो सत्ता का परिवर्तन हुआ, उसके बाद अब Speaker पद का जो ऐलान हुआ उसमें भी bhartiya janta party गठबंधन की जीत हुई है और वहीं जो uddhav thackeray जो गुट था उसकी और महाविकास अघाड़ी दोनों गुट की एक तरीके से हार हुई है। और आज जो Speaker पद के लिए जो BJP गठबंधन की जीत हुई उसका एक साफ संकेत है कि कल आने वाले जो यहाँ पर बहुमत परीक्षण होगा उसमें BJP गठबंधन को संकेत मिल रहा है कि वो जीत सकते हैं। जिस तरीके से 145 विधायकों की आवश्यकता थी बहुमत के लिए Speaker पद के लिए, उनके फेवर में जो BJP के उम्मीदवार थे उनके फेवर में एक वोट पड़े और वहीं जो दूसरी विपक्षी पार्टी थी राजन साल्वी, उनको केवल मात्र 107 विधायक पड़े। तो आप लगा सकते हैं 145 का आंकड़ा चाहिए था, वहीं जो एक का आंकड़ा BJP गठबंधन को मिला, एक थम्पिंग मेजोरिटी के साथ वो आज Speaker बने। और कल ये देखना होगा कि जो बहुमत परीक्षण होगा यहाँ पर विधानसभा में वो किस तरीके से BJP गठबंधन इससे ज़्यादा वोट ला पाती है, इससे ज़्यादा संख्या प्राप्त करती है या इससे कुछ कम। तो ये पूरा संकेत है कि कल आने वाले जो विधानसभा का बहुमत परीक्षण होगा उसमें किस तरीके से BJP गठबंधन को, जिस तरीके से लगातार जो Sanjay Raut थे वो ये कह रहे थे कि अगर ये गुवाहाटी से यहाँ Mumbai वापस आएंगे तो ऐसे हमारे पास 20 से लगभग ऐसे विधायक हैं जो बागी गुट में हैं, वो हमारे संपर्क में हैं। लेकिन आज साफ ये निश्चित हो गया कि जिस तरीके से यहाँ पर BJP गठबंधन की जीत हुई है उससे ये साफ संकेत है कि जो ये संकेत दिए जा रहे थे कि 20 बागी गुट के जो विधायक हैं वो हमारे संपर्क में, ऐसा कुछ नहीं था। ये केवल एक राजनीति के उनमें फूट पैदा करने के लिए बात कही जा रही थी। जो Sanjay Raut लगातार ऐसी बात कर रहे थे, कल उनकी ईडी में पेशी हुई और आज किस तरीके से उन्होंने ट्वीट किया उसमें ये कहा हमारे वजीर और हमारा जमीर दोनों जिंदा हैं और जब तक ये दोनों जिंदा हैं हम लड़ते रहेंगे, जय महाराष्ट्र। तो आप देख सकते हैं आज BJP के Speaker पद का बड़ा ये पीछे देख सकते हैं आप Maharashtra विधानसभा के यहाँ पर बैरिकेड लगा दिया गया, कोई भी किसी को भी बिना चेकिंग के यहाँ पर अंदर जाने की इजाज़त नहीं है। ये बताया जा रहा था जिस तरीके से आज जो कल ही Mumbai से आए हैं बागी विधायक, गोवा, गोवा से आए हैं बागी विधायक Mumbai में आए, उसके बाद उनकी किस तरीके से यहाँ पर ताज पैलेस में उनका वो जो गठबंधन की जो पहली मीटिंग थी वहाँ पे बैठक हुई, वहाँ पर किस तरीके से रणनीति बनाई गई Speaker पद के लिए। और जैसे ही आज जो चुनाव शुरू हुआ उसमें सबसे पहले ध्वनिमत से वो प्रस्ताव पारित करने की कोशिश की गई, लेकिन जब विपक्ष के दलों के द्वारा इसको विरोध किया गया तो उसके बाद हेड काउंटिंग शुरू हुई। हेड काउंटिंग में लगातार जो विधायक थे वो अपने नंबर के साथ साथ अपना नाम बता रहे थे और उसके बाद जब ये पता चल गया कि जो BJP के नार्वेकर हैं उनको Speaker पद के लिए एक विधायकों की समर्थन मिला है, तो ये पूरा क्लियर हो गया है कि BJP और जो eknath shinde उनके पास पूरा बहुमत है और अब ये सरकार आने वाले ढाई साल के लिए काम करने के लिए तैयार है और कल इसका बहुमत परीक्षण भी होना है। तो ये दो दिन का जो सत्र बुलाया गया राज्यपाल के द्वारा, अब इसका आगाज हो चुका और Speaker पद से ही पहली शुरुआत हो चुकी है और BJP एकनाथ शिंदे गठबंधन की जीत हो चुकी है। तो ये बताता है कि जिस तरीके से दोनों तरफ से व्हिप जारी कर दिया गया था, अब ये आने वाले समय में ये चुनाव आयोग में जाएगा, सुप्रीम कोर्ट में भी जाएगा कि दोनों तरफ से व्हिप जारी कर दिया गया था, किसका व्हिप सही माना जाए। eknath shinde ने कहा था कि इससे पहले कि जिस तरीके से उन्होंने जो व्हिप था वो एक aditya thackeray को भी जारी किया था और बागी गुट के जो uddhav thackeray के गुट के थे उन सभी विधायकों के लिए उन्होंने व्हिप जारी किया था। लेकिन उसी दूसरी तरफ जो uddhav thackeray हैं उनकी तरफ से जो Shivsena का गुट था उसने भी व्हिप जारी किया था। तो अब ये देखना होगा कि जिस तरीके से अब BJP और eknath shinde की ये सरकार है उसमें किस तरीके से आने वाले समय में जो Shivsena पार्टी है उसके अस्तित्व पर भी खतरा है कि असली जो Shivsena वो किसके पास है, uddhav thackeray के पास या eknath shinde के पास। तो ये देखना होगा आने वाले समय में। बीएमसी का इलेक्शन भी काफ़ी नज़दीक है, दो ढाई महीने बाद ये इलेक्शन भी होना है और आज Speaker पद के लिए BJP गठबंधन की जीत ये बताता है कि कल आने वाले समय में जो यहाँ पर बहुमत परीक्षण होने वाला है उसमें भी BJP गठबंधन की संभावित जीत हो सकती है। तो अब जो Rahul Narvekar हैं उनकी जीत हो गई है, वो Speaker बन चुके हैं और उसके बाद जैसे ही वो Speaker बनने के बाद जब वो अपनी चेयर पर बैठे उसके बाद eknath shinde और वहीं devendrafadnavis ने दोनों ने उनको बधाई दी और eknath shinde ने खड़े होकर जब बताया, भाषण दिया Speaker के बारे में, तो उसमें उसमें उन्होंने कहा कि जो ये सरकार है ये Shivsena और BJP की सरकार है और यह बाला साहब ठाकरे के जो उनका हिंदुत्व था उसकी जीत हुई है। और आज जिस तरीके से एक तरी, Sanjay Raut लगातार ये कह रहे थे कि 10 से 15 विधायक उनके संपर्क में हैं, तो आज eknath shinde ने ये कहा है अगर उनके संपर्क में ऐसे 10 से 15 विधायक हैं तो वो हमें बताएं, हम उन्हीं को खुद ही उन्हीं 10-15 विधायकों को वहां भेज देंगे। तो जिस तरीके से ये कॉन्फिडेंट दिखाई दे रहे थे, सभी की वेशभूषा एक जैसी थी, सबने सर पे साफा बांधा हुआ था, जिस तरीके से भगवे साफे बांधे हुए थे। उसके बाद आज जिस तरीके से कल ही वो गोवा से आए हैं और आज जिस तरीके से ये Speaker पद के लिए एक विधायकों का उनके पास समर्थन है, 145 की आवश्यकता होती है, तो ये साफ संकेत है कि जिस तरीके से कल अब जब बहुमत परीक्षण होगा तो यहाँ पर BJP और eknath shinde की जीत होगी। वहीं अगर Shivsena की बात करें तो uddhav thackeray का गुट है वो लगातार ये कह रहा है कि हमारी ही असली Shivsena है, लेकिन जो eknath shinde हैं उन्होंने ये साफ दर्शा दिया है कि जिससे पहले भी जो BJP है वो बता रही है कि जो असली Shivsena है वो eknath shinde वाली है और अब आज eknath shinde ने खड़े होकर ये बताया है कि यह बाला साहब ठाकरे वाली खुद Shivsena और यह गठबंधन है BJP और Shivsena का। उसके बाद जिस तरीके से जैसे ही वो चेयर पे बैठे।
Rahul Narvekar, उसके बाद जय श्री राम के नारे भी लगे और महाराष्ट्र के नारे भी लगे, बाला साहब ठाकरे की जय के नारे भी लगे। जिस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बैरिकेड्स लगे हुए हैं, यहाँ से बस महज 500 मीटर दूर यहाँ पर महाराष्ट्र का विधानसभा है। जो ये विशेष सत्र बुलाया गया था उसमें यही बहुमत परीक्षण करने के लिए राज्यपाल ने ये विशेष सत्र बुलाया था और आज उसी के उपलक्ष्य में ये सबसे पहले जो Speaker पद का चुनाव हुआ उसमें BJP और eknath shinde गठबंधन की जीत हुई है और यह uddhav thackeray और महाविकास आघाड़ी की बहुत बड़ी हार है कि जो बहुमत परीक्षण से पहले उनकी हार ये साफ दिखाई दे रही, क्योंकि महज 107 विधायकों का उनके पास समर्थन है जबकि 145 विधायकों की आवश्यकता थी। और वहीं जो महाविकास आघाड़ी और Shivsena के विधायक थे जो Speaker पद के लिए उम्मीदवार बने थे राजन साल्वी, वो हार गए हैं। तो ये हार साफ संकेत है कि कल आने वाले बहुमत परीक्षण में जो Shivsena है उसको हार का सामना करना पड़ेगा और जो बहुमत है वो BJP eknath shinde के पास है। वो कॉन्फिडेंट नजर आ रहा है, उनके चेहरे से मुस्कान नजर आ रही है किस तरीके से उन्होंने जो Shivsena है ढाई साल पहले जो विश्वासघात हुआ था, जो BJP गठबंधन था पहले, और उसके बाद जो Shivsena uddhav thackeray ने एक अलग राह पकड़ी, महाविकास आघाड़ी जिनके साथ न विचारधारा मेल खाती थी, एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाया गया, उसके तहत ये सरकार चलाई गई और ढाई साल बाद ही एक ऐसा समय आया जिसमें कि eknath shinde जो उनके मेन दाएं हाथ हुआ करते थे uddhav thackeray के, उन्होंने ही बगावत की और उनचालीस से पचास से ज़्यादा विधायकों का समर्थन उनके साथ है eknath shinde के बाद, और उनचालीस से ज़्यादा जो Shivsena के विधायक उनके पाले में। और आज ये साबित हो गया है कि जो eknath shinde जिसके लिए उन्होंने बगावत की थी, जिन विधायकों के साथ उन्होंने बगावत की थी, आज वो उनके साथ खड़े हैं और आज वो सरकार बना रहे हैं BJP के साथ। तो ये अब देखना होगा कि कल जो बहुमत परीक्षण होता है उसमें भी कोई बागी विधायक हैं ये ऐसे ही बरकरार रहते हैं जैसे एक सौ चौंसठ विधायकों का समर्थन है, या इससे और अधिक उनकी संख्या बढ़ सकती है, क्योंकि माना जा रहा है जो eknath shinde हैं जब से वो मुख्यमंत्री बने कुछ और विधायक जो Shivsena पाले के हैं जो uddhav thackeray के साथ हैं वो भी आउट ऑफ रीच बताए जाने, कुछ और विधायकों के जुड़ने की संभावना है, क्योंकि जैसे ही सरकार बनी है तो जो विधायक हैं वो भी अपना भविष्य खंगाल रहे हैं कि कहाँ उनका भविष्य और उज्जवल हो सकता है और कहाँ से उनके विधानसभा के लोगों के लिए और फंड जारी हो सकता है। तो ये पीछे आप देख सकते हैं यहाँ महाराष्ट्र विधानसभा भवन है, यहीं से गेट वो है और यहाँ पर एक एहतियातन यहाँ पर चेकिंग भारी संख्या में यहाँ पर चेकिंग की गई, क्योंकि ये बताया जा रहा है जिस तरीके से गोवा से वो बागी विधायक आएंगे तो उनका विरोध हो सकता है जो Shivsena के गुट हैं, लेकिन ऐसा यहाँ पर कुछ नहीं दिखाई दे रहा क्योंकि चाक चौबस बंदोबस्त है और कोई भी यहाँ पर ऐसी हलचल नहीं है जिससे हम ये देख सकते हैं कोई विरोध की घटना हो। और आज ये भगवा साफे पहन के जो सभी विधायक आए हैं, बागी विधायक और BJP के विधायक, ये कॉन्फिडेंट नजर आए और आते ही जो BJP के बड़े नेता हैं राम कदम, उन्होंने आज सुबह ही ये कहा था कि हम ठोक के जीतेंगे। तो आज ये जो जीत है ये ऐसा ही नजर आता है कि जिस तरीके से एक सौ चौंसठ विधायकों का समर्थन के साथ Speaker पद बन जाना, एक नवयुवक जो जिस तरीके से सबसे युवा अब तक का Speaker मिला है Rahul Narvekar के रूप में, और अब दोनों तरफ से उनको बधाई दी गई। जो अजीत पवार हैं उन्होंने भी उनको बधाई दी और बाकी जो विपक्ष के नेता उन्होंने भी Speaker पद के बनने पर उनको बधाई दी। तो ये देखना होगा कि जिस तरीके से आज Speaker पद के लिए BJP और eknath shinde गठबंधन, जो eknath shinde कह रहे हैं कि Shivsena और BJP का गठबंधन इसकी जीत हुई है, तो ये कल भी देखना होगा कि क्या यही परिणाम बहुमत परीक्षण में भी साबित होता है या नहीं।